इस वडियो में बात करने जा रहे हैं जी टीवी के सीरियल मीद के बारे जिसमें अशी सिंग और शगुन पंडे में लीड्स प्ले करते हैं तो गया जी शो के फैंस के लिए है कुछ नया अपडेट मेरे पास जैसा कि आप सब जानते हैं मैंने कई दिनों पहले आपको बताया था कि शो में आने जा रहा है जनरेशन लीप शो में लीप ऐसा आएगा कि शो की स्टोरी पूरी तरह से बदल जाएगी शो को पूरी तरह से रिवैंप किया जाएगा और नहीं तरह से शो की कहानी शो की स्टोरी पूरी नहीं तरह से आगे बढ़ेगी और मैंने आपको बताया था कि शगुन पंडे और एशी सिंग दोनों प्लान कर रहे हैं सेरिल को कुट करने का एक्जिट करके छोड़ जाने का जैसा कि mostly leaps और revamps वगयरा के बाद होता है अब उसी पे है कुछ update तो का इस channel और makers का एमानना है कि अशी सिंग शो में सबस्यादा viewers को attract करती है और अगर वो शो को exit कर देंगी तो शो की viewers वगयरा सब down हो जाएगी और शो आगे नहीं चल पाएगा ये सब को देखते हुए अशी सिंग को नोंने मना लिया है और अशी सिंग अब शो में रिटेन होने वाली है लीप के बाद revamp वगयरा के बाद भी अशी सिंग अब शो को quit करके नहीं जा रही वो शो का part स्टिल रहने वाली है काफी बड़ी है नियोज है अशी सिंग के फैंस के लिए अब हम बात करें शगुन पंडे की तो शगुन पंडे को आप नहीं देख पाएंगे सीरिल में विकाज वो स्टिल एक्जिट ही करने वाले हैं सीरिल को और अशी की जो नई स्टोरी लाइन यानि की मीत की जो नई स्टोरी लाइन होगी अशी सिंग वगएरा जो प्ले करेंगी उसमें आपको शगुन पंडे देखने को नहीं मिलेंगे यानि की अशी और शगुन की जो जोडी फैंस को बहुत ही जादा पसंती वो आप अब नहीं देख पाएंगे विकॉस शगुन पंडे शो से बाहर हो रहे हैं और अशी सिंग स्टिल सेरिल में कंटिन्यू करने वाली है शो की लूक बगएरा सब बदल जाएगी नए क्रेक्टर्स होंगे और इवन शो की शूटिंग लोकेशन भी बदली जा रही है तो काफी चेंजिस आपको देखने को मिलेंगे शो में पूरी तरह से मीट एक नए रूप में देखने को मिलेगा और रिवैंप्ट वर्जन देखने को मिलने वाला है अशी सिंके फैंस के लिए काफी अच्छी गबर है विकोज वो शो को अब एक्जिट नहीं करने वाली तो कमेंट्स में अपना रियक्शन ज़रूर दीजिए इस न्यूस पर आपकी क्या राया है वीडियो को लाइक शेर करिए सारी अपकमिंग मीट एंड जी की न्यूस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेले के दवाली जीता आगया को एपडेट मिस ना करें फिलाल के वडियो में तना ही मिलते हैं नेक्स्ट वडियो में भी के लिए चलता हूँ गुट बाहे